हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में दोस्तों हम पढ़ेंगे रेलवे में पूछे गए फिजिक्स के 25 महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं यहाँ पे पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है दोस्तों, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने वाले उपकरण का क्या नाम है? तो दोस्तों यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने वाले उपकरण का नाम डायनेमो है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, प्रश्न नंबर यहाँ पे दूसरा है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने वाले यंत्र का नाम बताइए। तो दोस्तों विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कौन बदलता है? विद्युत मोटर बदलता है। अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर तीसरा है, किसका उपयोग डीसी मोटर और डीसी जनरेटर दोनों की कुंडली में धारा की दिशा बदलने के लिए किया जाता है? तो दोस्तों दिक् परिवर्तक का प्रयोग जो है डीसी मोटर और डीसी जनरेटर दोनों की कुंडली में धारा की दिशा में बदलने के लिए किया जाता है। दिक् परिवर्तक को दोस्तों कम्यूटेटर भी कहा जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर चौथा है, घरों और उद्योगों में उपयोग करने हेतु अत्यधिक परिमाण की विद्युत धाराएँ उत्पन्न करने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों विद्युत जनरेटर का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर पांचवा है, इलेक्ट्रिक हीटर के निर्माण के लिए नाइक्रोम का उपयोग क्यों किया जाता है? तो दोस्तों इलेक्ट्रिक हीटर के निर्माण के लिए नाइक्रोम का उपयोग इसलिए किया जाता है क्योंकि इसकी प्रतिरोधकता उच्च होती है और इसका गलनांक भी क्या होता है, उच्च होता है। अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर यहाँ पे छठा है, विद्युत मोटर का कौन सा भाग उसमें प्रवाहित धारा के प्रवाह की दिशा को उलट देता है? तो दोस्तों विद्युत धारा का विभक्त विलय जो है, विभक्त वलय जो है वो क्या करता है, उसमें प्रवाहित धारा के प्रवाह की दिशा को क्या करता है, उलट देता है। अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर सातवां है, इलेक्ट्रिक जनरेटर वह उपकरण है जो डैश परिवर्तित करता है। तो दोस्तों इलेक्ट्रिक जनरेटर जो है किसको किसमें परिवर्तित करता है? यह जो है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर आठवां है, विद्युत गीजर क्या होता है? तो दोस्तों विद्युत गीजर क्या है? यह विद्युत ऊर्जा को तापीय या ऊष्मीय ऊर्जा में परिवर्तित करता है। अगला प्रश्न है, गैल्वेनोमीटर का प्रयोग जो है कहाँ किया जाता है? तो दोस्तों गैल्वेनोमीटर का प्रयोग जो है यह किसी परिपथ में धारा की उपस्थिति का पता करने के लिए प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर दसवां है, विद्युत बल्ब का जो फिलामेंट होता है दोस्तों वो किस धातु का बना होता है? विद्युत बल्ब का फिलामेंट दोस्तों वो टंगस्टन धातु का बना होता है। अगला प्रश्न है, अमीटर का प्रयोग जो है कहाँ किया जाता है? तो दोस्तों अमीटर का प्रयोग जो है यह किसी परिपथ में अमीटर को श्रेणी क्रम में जो है लगाया जाता है और अमीटर की सहायता से विद्युत धारा को जो है मापा जाता है। अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर यहाँ पर 212 है, वोल्ट मीटर क्या होता है? तो दोस्तों वोल्ट मीटर को परिपथ में समांतर क्रम में लगाया जाता है और वोल्ट मीटर की सहायता से विभवांतर को मापा जाता है। अगला प्रश्न देखेंगे, इलेक्ट्रोमीटर क्या होता है? तो दोस्तों इलेक्ट्रोमीटर क्या होता है? यह विद्युत आवेश मापने का यंत्र होता है। अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर चौदह है, रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कौन बदलता है? तो दोस्तों रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा ऊर्जा में बदलने वाला यंत्र कौन है? बैटरी है। इसको दोस्तों विद्युत सेल भी कहते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, विद्युत जनरेटर जो है वो किस सिद्धांत पर काम करता है? तो दोस्तों विद्युत जनरेटर जो है वो विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर काम करता है। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, प्रश्न नंबर सोलह है, प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने वाले यंत्र का नाम बताइए। तो दोस्तों प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कौन बदलता है? फोटो सेल बदलता है। अगला प्रश्न है, संधारित्र या कैपेसिटर, संधारित्र या कैपेसिटर क्या होता है? तो दोस्तों संधारित्र जो है एक ऐसा यंत्र होता है जो विद्युत आवेश के रूप में ऊर्जा जो है संग्रहित करता है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर अठारह है, एसी को डीसी में बदलने वाले यंत्र का नाम बताइए। तो दोस्तों एसी को डीसी में बदलने वाले यंत्र का नाम क्या है? रेक्टिफायर है। रेक्टिफायर जो है यह एसी को डीसी में बदलता है। अगला प्रश्न देखते हैं, एम्पलीफायर क्या होता है? एम्पलीफायर दोस्तों यह एक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण होता है जो सिग्नल की शक्ति को क्या कर देता है? बढ़ा देता है। अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर दोस्तों यहाँ बीस है, डीसी को एसी में बदलने वाले यंत्र का नाम बताइए। तो दोस्तों डीसी को एसी में बदलने वाले यंत्र का नाम क्या है? इन्वर्टर होता है। इन्वर्टर दोस्तों डीसी को एसी में बदलता है, जबकि दोस्तों एसी को डीसी में कौन बदलता है? रेक्टिफायर बदलता है। अगला प्रश्न है, धारा नियंत्रक क्या होता है? दोस्तों धारा नियंत्रक क्या होता है? यह वह जो करंट को नियंत्रित करता है उसे क्या कहते हैं? धारा नियंत्रक कहते हैं। अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर यहाँ पे बाईस है, उष्मा की माप जो है किस यंत्र से की जाती है? उष्मा की माप दोस्तों कैलोरीमीटर से की जाती है। अगला प्रश्न है, विद्युत प्रवाह के तापीय प्रभाव पर आधारित उपकरणों के नाम बताइए। तो दोस्तों विद्युत प्रवाह के तापीय प्रभाव पर आधारित उपकरण जो है कुछ निम्नलिखित हैं, जैसे पहला क्या है दोस्तों? विद्युत हीटर है, दूसरा है विद्युत इस्त्री है, तीसरा है विद्युत बल्ब है, चौथा क्या है? विद्युत फ्यूज है। ये चारों दोस्तों ये विद्युत प्रवाह के तापीय प्रभाव पर आधारित उपकरण हैं। अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर चौबीस है, विद्युत स्विचों को किसमें लगाया जाता है? तो दोस्तों विद्युत स्विचों को जो है ये लाइव तार में लगाया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, एक परिशुद्ध अमीटर के प्रतिरोध का मान कितना होना चाहिए? एक परिशुद्ध अमीटर का प्रतिरोध का मान दोस्तों बहुत कम होना चाहिए। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, एक आदर्श अमीटर का आंतरिक प्रतिरोध कितना होता है? एक आदर्श अमीटर का आंतरिक प्रतिरोध दोस्तों शून्य होता है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।